हेलो, मैं स्वागत करता हूँ आज के मेरे जो न्यू वीडियो वो है HP JE 530 part number 7। आज जो है हम इस क्वेश्चन पेपर को पूरा सॉल्व कर देंगे। मेरे जो चैनल का नाम है वो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर XYZ और मेरा नाम अभिषेक ठाकुर। तो चलिए आज जो है स्टार्ट करते हैं 111 क्वेश्चन नंबर। ये जो जितने भी क्वेश्चन है ये आपका 849 जो पोस्ट कोड था जल शक्ति विभाग के जो इलेक्ट्रिकल जेई थे वहाँ पर इनके जितने भी 60 के बाद जितने भी क्वेश्चन है वो वहाँ पर रिपीटेड हुए हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं 111 से। The binary equivalent of a decimal number is this is. देखो बाइनरी का बेस 2 होगा और डेसिमल का बेस हमारे पास होगा 10। अगर जैसे हमें जो है डेसिमल टू बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लिकेशन में लगाएंगे, जैसे 0.0625 इंटू टू, तो मल्टीप्लाई करते करते जाएंगे जब तक हमारा 1 नहीं आ जाता या 3-4 वैल्यू हम सॉल्व नहीं कर लेते। तो यहाँ से हमारा जैसे मल्टीप्लिकेशन करेंगे इससे तो हमारा जो पहली जो टर्म है पॉइंट के बाद इस साइड वाली तो ज़ीरो का ज़ीरो लिख देंगे, फिर वहाँ पर 0.125 के साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे, फिर 0.25 आया, फिर वहाँ से ज़ीरो नोट डाउन कर लेंगे मीन्स ये वाला, फिर से इसको जो है 0.25 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 से, फिर आएगा 0.5, फिर इस यहाँ पर जो है ज़ीरो हम नोट डाउन कर लेंगे, और जैसे 0.5 इंटू टू है जैसे ही 1 आता है तो हम इसको 1 कर लेंगे। इसमें और बताना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल इसमें मल्टीप्लिकेशन करके यहाँ पर आता है 1.25, तो हम यहाँ पर 1 लेते और यहाँ पर जैसे आता है 1.25 तो यहाँ पर फिर हम लेते 0.25 से ही स्टार्ट करते, 1 यहाँ पर आ जाएगा और फिर वैल्यू जो है 0.25 से मल्टीप्लिकेशन करके स्टार्ट होगी। जो नए स्टूडेंट्स हैं जिनको उनका नहीं पता तो मैं उसके लिए जो है बता रहा हूँ। फिर हम क्या करेंगे, जो इसको नोट डाउन करेंगे वो लिखेंगे ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगे, तो इसमें क्या 1 2 3 3 0 आएंगे फिर 1 आएगा, तो जैसे 0.0001, तो हमारा 111 का हो जाता है हमारा आंसर नंबर डी। अगर हम इसको 112 की बात करते हैं तो binary equivalent of a hexadecimal number this is. Hexadecimal का जो बेस होता है वो 16 में होता है, और हेक्साडेसिमल में जो आपके पास जैसे ये है तो इसका जो आपका 10 है, 10 को हम ए लिखते हैं, 11 को बी लिखते हैं, 12 को सी लिखते हैं, 13 को डी लिखते हैं, फिर आपका 14 को ई लिखते हैं, 15 को हम क्या लिखेंगे, एफ लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि हमें जो है इसका बाइनरी मतलब हेक्सा से हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है, तो बाइनरी है बेस 2 और इसमें जो आएगा जो बिट्स आएंगे वो आएगा 0 1 0 1 0 1 करके। तो जब हम भी हेक्साडेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो जो भी हमारा हेक्साडेसिमल का जैसे ए है तो उसको 4 बिट की फॉर्म में लिखेंगे। तो जैसे ए को हम 4 बिट की फॉर्म में लिखेंगे, जैसे ये ए है तो कितना आएगा 1010। अब जैसे ये 0 है तो इसमें 4 0 आ जाएंगे। फिर बी है तो बी को हम क्या लिखेंगे 1011, और फिर 5 है, 5 को हम क्या लिखेंगे 0101। तो जब ये सारे को मतलब इकट्ठा लिखेंगे तो हमारा क्या बनता है 112 का हमारा आंसर बनता है सी।
अगर हम 113 की बात करें, ये मतलब ये भी सब रिपीट है ऊपर वाले भी और ये भी। देखो the parity of the binary number this क्या है पैरिटी। अब देखो वही है इसमें कि जितने भी हमारे अगर वन आएगा, वन जितने भी होंगे, अगर वो ऑड में होंगे तो ऑड पैरिटी होगी, और अगर ये वन सिक्स मतलब इवन में आएंगे तो क्या होगी, ये इवन पैरिटी होगी। अब जैसे इस वाले फॉर्मूले में हमारे कितने आते हैं, फाइव वन्स आते हैं, मीन वन कितने बार आते हैं, फाइव बार आ रहे हैं, तो ये क्या ऑड पैरिटी है। अगर यहीं पर इधर वन एक्स्ट्रा और ऐड कर देते हैं लास्ट में तो कितना आता है, छः आ जाते हैं वन, तो ये क्या बन जाती है अपनी इवन पैरिटी। तो 113 का हमारा हो जाएगा सी। अगर हम 114 की बात करें, the data can be change from special code to temporary temporal code by using. तो अगर हम इसकी बात करेंगे तो इसका जो इस्तेमाल होता है वो हमारा शिफ्ट रजिस्टर के थ्रू होता है। तो जो शिफ्ट रजिस्टर है वो चार टाइप के हैं, जैसे serial in serial out, serial in parallel out, parallel in serial out और पैरेलल इन पैरेलल आउट। तो इस तरीके से हमारे जो है शिफ्ट रजिस्टर्स होते हैं। तो जो ये पूछा गया था तो किसके मदद से हम कर सकते हैं special code to temporal code, तो ये हमारे क्या है शिफ्ट रजिस्टर के थ्रू है। अगर हम 115 की बात करें, और monostable multi vibrator circuit can be made by using, तो हम लॉजिक गेट से भी बना सकते हैं, ट्रिपल फाइव टाइमर से भी बना सकते हैं, ओपैम से भी बना सकते हैं, तो इन तीनों में से बना सकते हैं। तो इसका आएगा 115 का डी। अगर इसमें बात करें 116 में, in a micro processor base system the stack is always in, तो इसको आपको याद करना पड़ेगा, तो इसका आंसर है आपका RAM. The number of the flag in the 8085 micro processor, पिछले 849 क्वेश्चन पेपर मैंने बताए थे पांच प्रकार के फ्लैग्स होते हैं, तो हमें उससे कोई मतलब नहीं कि कौन कौन से होते हैं, सिर्फ हमें मतलब है कि कितने होते हैं, पांच हैं इसका आंसर। अगर 118 की बात करें फिर वही है, for a 12 bit analog to digital converter the range of the input signal is zero to plus ten volt and the voltage corresponding to one L S E B will be. अब देखो वही है, resolution is equal to V, voltage हो जाएगा अपॉन टू की पावर एन हो जाएगा, एन बिट हो गए। तो इसमें सिर्फ ये वाले जब आप देखोगे ना ये वाले क्वेश्चन, अगर एनालॉग टू ये कन्वर्टर से सिर्फ ये फॉर्मूला डायरेक्ट लगा देना, बाकी कुछ नहीं। देखो टू एन माइनस वन होता है, बट माइनस वन को हटा के भी आप करोगे तो इतना ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं बनता है। तो टेन अपॉन टू की पावर ट्वेल्व, तो टेन अपॉन दिस, और इसको जब डिवाइड करेंगे तो कितना निकलेगा zero point zero zero two four. तो एक सौ अठारह का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा अपना सी। अगर हम 119 की बात करें, the minimum number of the pin required in an I C with two four input gate is. अब देखो इसमें ये नहीं बताया कि किसके थ्रू हमने जो है ये बनाना है, और आपके जो आंसर की में इसका आंसर ट्वेल्व दिया गया है, बट अगर इसमें नैंड से बनाना हो तो इसमें चौदह पिन लगती है, तो आप जो है इसको डायरेक्ट याद कर सकते हो, क्योंकि ये पिन्स का है तो इसको जो है फिजिकल एक डायग्राम बनती है उसमें पिन्स होते हैं, तो आप सिर्फ याद रखना एक सौ उन्नीस का होगा अगर करेक्ट आंसर तो वो बी होगा, आंसर की में आपका ट्वेल्व दिया गया है।
अगर इसमें बात करें एक सौ बी की, तो which of the following gates can not be use as a inverter. Inverter का काम होता है कि जैसे वन एंड वन के बाद आ जाएगा आपका जीरो में, तो नॉट गेट, नॉट के जैसे इस्तेमाल होता है। तो इसमें जैसे नैंड है, फिर नॉर है, एक्सॉर है, ये सारे क्या करेंगे, इसका इन्वर्टर के जैसे इस्तेमाल होता है। तो इसमें पूछा किसका इस्तेमाल नहीं होता, तो वो है आपका एंड, तो 120 का हो जाएगा आपका बी। अगर हम 121 की बात करें, hundred watt two fifty volt bulb is put in the series with the forty watt two fifty volt bulb across five hundred volt supply the current drawn by. देखो ये डायग्राम बन रही है, दो बल्ब हैं 500 वोल्ट के अक्रॉस इसमें कनेक्टेड किया गया है। तो हमें पता है इसमें करंट निकालना है, तो हमें पता है कि अगर मैं थोड़ा लॉन्ग वे में अगर मैं करूँ तो इसमें क्या है कि सबसे पहले हम निकालेंगे कि इसका रेजिस्टेंस, इस बल्ब का रेजिस्टेंस कितना है, इस बल्ब का रेजिस्टेंस कितना है, और फिर हम लगाएंगे V is equal to I I into R, और फिर फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाई ये रेजिस्टेंस है। देखो इसके थ्रू रेजिस्टेंस कैसे निकला, देखो P is equal to V square by R, R इधर लेकर जाएंगे P नीचे, तो इसमें निकला, इस वाले बल्ब से निकला सिक्स ट्वेंटी फाइव ओम और इस वाले से निकला one five six two point five. तो इन दोनों को ऐड किया, फिर फिर डिवाइड कर दिया तो हमारा ये निकला। बट ऐसा ना करना, सीधा हमें पता है कि जो पावर है वो इसके केस में ऐड हो जाएगी, तो हम लिखेंगे हंड्रेड और फोर्टी का वन फोर्टी हो जाएगा, और one forty divided by five hundred जो हमारी वोल्ट है, तो आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट टू एट। अगर इसमें लेकर जाएं 112 में, द नॉर्टन इक्विवेलेंट इज, अब तो क्या ये नॉर्टन एक पैरेलल सर्किट है और थेवेनिन एक सीरीज सर्किट है, तो बस दो ही क्वेश्चन बनते हैं अगर सिंपल से बने तो। अगर हम 123 की बात करते हैं, twelve volt lead acid battery use in a car contains. अब देखो एक जो सेल है वो अपना दो वोल्ट का बना होता है, तो हमें क्या करना है कि उसको ट्वेल्व वोल्ट में निकालना है। अब देखो सीरीज़ में तो सीरीज़ में तो मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में होगा, तो ten into two twenty volt. और अगर हम बी की बात करें, बी ऑप्शन की, तो ten cells connected in parallel. देखो पैरेलल में क्या होते हैं सेल्स हमेशा मतलब कि जो वोल्टेज है वो इक्वल रहेगी, तो इसमें दो वोल्ट आ जाएगा। अब सी की बात करेंगे, उसमें भी पैरेलल का केस है, तो इसमें भी दो वोल्ट हम लेके चलेंगे। अगर हम डी में लेकर जाएंगे तो इसमें क्या है कि छः सेल कनेक्टेड इन सीरीज़, तो इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन में जाएगा, तो इसमें आ जाएगा आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व वन से मीन सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। और पैरेलल में क्या है कि आपका वोल्टेज सेम रहता है और सीरीज़ में आपका करंट सेम रहता है, और बाकी जो इनके विपरीत है, जैसे वोल्ट अगर पैरेलल की बात करें तो करंट वेरी कर जाएगा और सीरीज़ की बात करें तो वोल्टेज आपकी वेरी होगी, मीन्स अलग अलग होगी। अगर हम 124 की बात करें, what will be the magnetic field of this ampere turn per metre. अब देखो मैग्नेटिक मैग्नेटिक फोर्स बोलें तो क्या एम्पेयर टर्न अपॉन मीटर की फॉर्म में होगा, जिसको एन आई अपॉन एल। तो इसमें हमें निकालना था ए टी निकालना था, तो ए टी जो है एम्पेयर टर्न जो हम नहीं निकाल सकते क्योंकि हमें जो है इसमें मीटर नहीं पता है या लेंथ नहीं पता है, तो ये क्वेश्चन में सबको ग्रेस मार्किंग मिलेगी। बट आंसर की में इसका आंसर दिया है बी, जो आपकी प्रोविजनल आंसर की में आपका बी दिया है।
अगर हम 125 की बात करें, the self induce EMF in a 0.2 henry coil when a current in its changing at a rate of 100 ampere per second is. अब देखो वही है, एल पता है, D I by D T पता है, वोल्ट इंड्यूस EMF निकालना है तो is equal to L D I by D T, zero point two into hundred तो निकाल सकते हैं। इसका जो आंसर निकलेगा वो ट्वेंटी वोल्ट वोल्ट सॉरी वोल्ट आ जाएगा, तो 125 का ए आंसर आ जाएगा। अगर हम 126 की बात करें, the two wave have the frequency of 600 hertz and one is set at its maximum value and whereas the other is at zero, the phase angle between them will be. अब देखो वही है कि एक को मैक्सिमम में रखा है और एक को मिनिमम रखा है। मिनिमम में दो केस है, ज़ीरो और 180 डिग्री। अब इन दोनों का डिफरेंस पूछा गया है, तो अब क्या होगा, मैक्सिमम में आपका कितना 90 डिग्री का एंगल बनेगा और सेकंड वेव जो है वो ज़ीरो में है, तो ज़ीरो कहाँ कहाँ पर आया है, इस यहाँ पर भी आ सकता है और यहाँ पर भी आ सकता है। जब इन दोनों का आप डिफरेंस करोगे तो वही आपका 90 ही निकलेगा, तो 126 का हो जाएगा अपना बी आंसर। अगर हम 128 की बात करें, in a balance three phase star connected system the phase difference between the phase voltage and their respective line voltage are. तो देखो इसमें कुछ नहीं है, देखो ये जो V R V B and V Y है ये आपका लाइन वोल्टेज है, ठीक है। और जो फेज़ वोल्टेज होता है वो कैसे होगा, वो होगा अपना जैसे कि वी आर माइनस, मतलब कि V R minus of V Y हो जाएगा। मीन यही जो चीज़ निकालने में इसका आपको उसको डायरेक्ट ही याद रख लेना, थर्टी डिग्री एंगल है इसका, ठीक है। और यहाँ पर क्या आप देख सकते हो कि जो अगर हम एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे तो इसमें क्या है, लीडिंग आता है और क्लॉकवाइज में लैगिंग लैगिंग आता है। जो हमारे इसमें फेज़ वोल्टेज है वो लाइन वोल्टेज से थर्टी डिग्री क्या है, लीड में है। तो ये भी थोड़ा पूछा जाता है कि लीड में या लैग में है थर्टी डिग्री। और इसमें आपका देख सकते हो इस तरीके से आपका ये बनेगा। तो ये जो वी ऑफ आर है ये आपका लाइन है और वी आर वाई ये आपका फेज़ है, तो ये इसमें बनता है। अगर हम अगले की बात करें एक वन ट्वेंटी नाइन की, देखो the number of the parallel path in a armature winding of a four pole wave connected DC machine having twenty two coil side is. अब देखो इसमें क्या पूछा था, अपना पैरेलल पाथ पूछा और वेव वाइंडिंग है, तो वेव वाइंडिंग में जो पैरेलल पाथ होते हैं वो हमेशा दो ही देखने को मिलते हैं। और जो आपका लैब वाइंडिंग होती है जितने नंबर ऑफ पैरेलल पाथ हैं या जितने नंबर ऑफ पोल हैं उतने नंबर ही पैरेलल पाथ देखने को मिलते हैं किसमें, लैब में, और वेव में सिर्फ दो ही देखने को मिलते हैं, पोल जितने मर्जी हो। अगर हम वन थर्टी की बात करें, जैसे कि hundred K V A this voltage होगी, मैं ये है step down. fifty hertz single phase transformer has hundred turns on the secondary winding and the number of the turn on its primary winding will be. अब देखो ऑटो ट्रांसफार्मर के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई है, तो आप जो है मतलब कि मैं इसमें आई बटन में दे दूंगा, तो आप जाके वहाँ पर देख सकते हो। अभी तो उसके तीन पार्ट हैं, तो अगर जिसको नहीं पता है अच्छी तरह से अगर ऑटो ट्रांसफार्मर समझाना चाहता है तो वो इस वीडियो में देख सकता है। तो मैंने क्लियर सारा कुछ जो भी इंपॉर्टेंट है वो इसमें लिख दिया है, या वरना जो नोट्स बनाना चाहता है ऑटो ट्रांसफार्मर के तो वो उस वीडियो को देख सकता है। अगर 131 की बात करें, सॉरी ये क्वेश्चन की बात करते हैं। अब देखो इसमें क्या है कि अपना अपना जैसे कि N one N two is equal to V one V two, ये हो गया आपका टर्न रेशियो, ठीक है। तो हमें इसमें क्या क्या गिवन है, इसमें एन टू गिवन है, V one and V two given है और एन वन नहीं है हमें गिवन, तो वो ऐसे क्रॉस करके हम निकाल सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके, तो इसका आंसर आएगा टू सेवेंटी फाइव, तो वन थर्टी का अपना बी हो जाएगा। अगर हम वन थर्टी वन की बात करते हैं तो maximum efficiency of a transformer occur when, अब वही है कि आपका जो लॉसेज हैं वेरिएबल एंड कांस्टेंट दोनों इक्वल हो जाएँ। तो इसमें जो आपके कांस्टेंट लॉसेज हैं hysteresis loss and eddy current loss is equal to the copper loss, तो इस तरीके से आपका आता है वन थर्टी वन का अपना बी आ जाता है। तो कांस्टेंट लॉसेस का मतलब वही होता है कि जो लोड के ऊपर डिपेंड ना करते हो, मीन्स जब अपना नो लोड कंडीशन हो तब भी वो लॉसेस हो और जब आपका लोड कंडीशन हो तब भी वो लॉसेस हो, तो उसको बोलते हैं आपका कांस्टेंट लॉसेस। बट ये कांस्टेंट लॉसेस जो होते हैं वो कभी भी लोड के वेरी होने पर कभी भी डिपेंड नहीं करते हैं। बट ये जो कॉपर लॉसेस होता है ये वेरिएबल लॉसेस होते हैं, जब लोड होगा तभी ये लॉसेस होंगे और वो लो, लोड के हिसाब से, मतलब लोड बढ़ेगा कम होगा उस हिसाब से ये जो कॉपर लॉसेस होते हैं वेरिएबल लॉसेस ये वेरी करेंगे। अगर हम 132 की बात करेंगे और 400 volt 50 hertz three phase induction motor rotate at इतना RPM on the full load and the motor will be wound for. देखो सबसे पहले पूछा है कि कितने पोल की हमारी इंडक्शन मोटर होगी। देखो ये अपना रोटर की स्पीड है आरपीएम में, तो ये 1440 आरपीएम। हमें पता है कि जब भी हमारा जो इंडक्शन मोटर होती है वो सिंक्रोनस स्पीड से क्या है पीछे ही रोटेट करती है। तो हमें पता है दो पोल में अगर 3000 आरपीएम है तो चार पोल में 1500 आरपीएम होगा और 1500 आरपीएम से पीछे ही अपनी इंडक्शन मोटर काम करती है। तो हमारा एक कितना है 132 का चार पोल हो जाएगा, सीधा ही यहाँ से हम इसको कर सकते हैं। अगर हम one thirty three, one thirty three की बात करें और five horse power three phase four hundred volt star connected squirrel cage induction motor main to drive और milling machine at the starting it take about. अब देखो हमें पता है कि जो हमारा इंडक्शन मोटर होता है वो स्टार्टिंग के समय में five to six time of the full load current हमें लेती है। तो हमें फुल लोड करंट का फाइव टू सिक्स मल्टीप्लिकेशन करेंगे और उसके आसपास की वैल्यू होगी। हमें पता है कि जो पावर है वो हॉर्स पावर में है, तो हम इसमें वाट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो five into seven three seven thirty six point six करेंगे तो जो पावर है अंडर रूट जैसे लिखेंगे under root three V L I L cos phi, और जो POWER FACTOR होता है इंडक्शन मोटर का नो लोड में ज़ीरो पॉइंट टू लैग और फुल लोड में ज़ीरो पॉइंट एट फाइव लैग हमें जो है देखने को मिलता है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बनता है कि नो लोड में POWER FACTOR हमारा पुअर हो जाता है और फुल लोड में हमारा POWER FACTOR इंप्रूव हो जाता है। तो जो इंडक्शन मोटर है उसका सारे प्रिंसिपल मतलब उसका जो वर्किंग एक तरीके से ट्रांसफार्मर के जैसी है, बट उसमें सेकेंडरी साइड की ट्रांसफार्मर को अगर शॉर्ट सर्किट करते हैं तो वही इंडक्शन ही है एक तरीके से। तो यहाँ पर हमें जो है करंट निकालेंगे फुल लोड करंट, और जैसे ये सारा मल्टीप्लिकेशन करके वैल्यू डाल के फुल लोड जो करंट आएगा वो आएगा 6.25। तो 6.25 का 5 या 6 या 7 मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो पास की वैल्यू देखो 31, फिर 37 और 43, और यहाँ पर जो पास की वैल्यू वो हमें कितनी देखने को मिली 40। देखो इसको डायरेक्ट याद रख लेना, अगर पेपर में रिपीट करता है तो सीधा टिक ही मारना।
अगर हम 134 की बात करें the torque power factor on an induction motor will be high when, अब देखो यहाँ से देख सकते हैं कब हाई होता है, जब हम फुल लोड के ऊपर काम करें, तो running at the full load. अगर हम 135 की बात करें, a synchronous motor are to be use in a situation where, देखो सिंक्रोनस मोटर हमेशा एक कांस्टेंट स्पीड ड्राइव मोटर है, तो हम किसी भी लोड को कांस्टेंट स्पीड में अगर चलाना चाहते हैं तो वहाँ पर ही सिंक्रोनस मोटर का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे अपने वॉचेज़ हो गई एनालॉग वाली, तो उसमें भी कांस्टेंट स्पीड के ऊपर ही वो काम कर रहा होता है, तो उसमें सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आपका हिस्ट्रेसिस या रिलक्टेंस, तो वहाँ पर हिस्ट्रेसिस का इस्तेमाल किया जा रहा है। हाँ, 136 की बात करें तो pitch factor for five by six short pitch coil is, अब देखो इसमें पता है कि जो फुल पिच के साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे तभी हमारा शॉर्ट पिच आएगा, और हमें पता है कि जो फुल पिच है वो 180 डिग्री की होती है, electrical degree 180 degree electrical है, तो five by six into full pitch करेंगे तो यहाँ से हमें 150 हमें जो है देखने को मिलेगा शॉर्ट पिच। और हमें फॉर्मूला जो हमें पता है कॉस अल्फ़ा बाई टू, तो इसमें जो अल्फ़ा होता है वो आपको मतलब थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए, तो उसमें 180 माइनस 150 करके 30 एंगल आ जाएगा और 30 ही हमारा अल्फ़ा है, और 30 डिवाइडेड बाई टू तो 15, तो 0.96 इसका जो है हमें आंसर देखने को मिलेगा 136 का ए। अगर हम 137 की बात करें, in alternator damping winding are use to, देखो अल्टरनेटर में डैम्पिंग वाइंडिंग का काम है हंटिंग से उसको प्रिवेंट करना। तो आप जो है मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि हंटिंग होती क्या है और किस कारण के थ्रू हंटिंग वाली कंडीशन यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। बट अगर हम इंडक्शन मोटर की बात करें तो वहाँ पर make the rotor dynamically balance करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आ जाएगा अपना सी। अगर हम 138 की बात करें और direction of the rotation of an ordinary shaded pole single phase induction motor, अब देखो इसमें क्या है कि इसमें बोला कि डायरेक्शन ऑफ मतलब कि शेडेड पोल की डायरेक्शन को हम करा सकते हैं, तो इसमें आप इसमें ऑप्शन के हिसाब से तो हमारा बनता है कैन नॉट बी रिवर्स, मतलब उसको उल्टा नहीं चला सकते। बट एक तरीका होता है इसको उल्टा चलाने का, जैसे यहाँ पर कॉपर रिंग्स इस दो साइड है तो इसमें जो है अनशेडेड टू शेडेड में ही जाएगा, बट अगर हम इसके जैसे यहाँ पर भी दो में लगा देंगे और उस हिसाब से अपना जिस हिसाब से शॉर्ट सर्किट करोगे उस हिसाब से आपका जो है एंटी क्लॉक और क्लॉक वाइज वो चल सकता है। बट इसमें ऑप्शन में पूछा था कि ऑप्शन के हिसाब से हमने देखा जाए तो इसका आंसर है 138 का बी। अगर हम 139 की बात करें तो selection of motor for any application depends upon the which factor, ये तो ईजी है, तो इसमें तो आपका ऑल ऑफ दीज हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव. अगर 140 की बात करें तो candela is the unit of, तो ये तो सिंपल है, तो याद करना पड़ता है लुमिनस इंटेंसिटी। अगर हम बात करें आपका 141 का, the resistance welding can not be use for, अब देखो रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो है डाइलेक्ट्रिक मटेरियल्स के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं होती है। डाइलेक्ट्रिक का मतलब होता है नॉन कंडक्टिंग मटेरियल्स, जैसे आपका लकड़ी होगी या आपका खाना हो गया, तो उसमें रेजिस्टेंस वेल्डिंग का इस्तेमाल क्यों ही होगा। अगर हम इसमें 142 की फेरस मटेरियल्स का मतलब होता है जिसमें आपके आयरन मटेरियल प्रेजेंट रहता है।
और 142 की बात करें, in the process of refining of metal the impure metal is made has. देखो इम्प्योर को हम हमेशा एनोड में डालते हैं और फिर जो उससे प्योर निकलता है वो कैथोड से हम उसको ले लेते हैं। अगर हम इसमें 143 की बात करेंगे, which of the following motor is use in household refrigerator में कौन से प्रकार की हम मोटर का इस्तेमाल करेंगे, तो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का इस्तेमाल। तो इसमें आता है तुम्हारा capacitor start capacitor run motor का जो हम इस्तेमाल करेंगे, तो 143 का हमारा आंसर हो जाता है डी। अगर हम 144 की बात करें, the type of DC motor use in electrical traction. देखो ElectriCal ट्रैक्शन में हम कौन सी प्रकार की मोटर का इस्तेमाल करते हैं, तो हम इसमें सीरीज़ का जो है इस्तेमाल करते हुए देखेंगे, क्योंकि इसका जो है हाई स्टार्टिंग टॉर्क हमें जो है देखने को मिलती है। अगर 145 की बात करेंगे, the chemical equivalent is utilise in, तो जो केमिकल इफेक्ट ही यूटिलाइज किस में इस्तेमाल होता है, ये तो एम्पियर आवर, ये आपका ईजी है। अगर हम 146 की बात करेंगे, the gravity control instrument must be use in dash position. अब देखो ग्रेविटी कंट्रोल हमारा वर्टिकल में होता है और जो आपका स्प्रिंग होता है वो किसी भी डायरेक्शन में आप इसका इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। अगर 147 की बात करें और dynamometer wattmeter can not read power. अब देखो आंसर की में प्रोविजनल में आपका सी दिया है, बट इसमें क्या कि कैन नॉट बी रीड, कौन सी पावर को वो रीड नहीं कर सकता है। तो देखो ये जो डायनामोमीटर वाटमीटर है वो दोनों पर, प्रकार की पावर को वो मेज़र कर सकता है, एसी और डीसी। तो इसका आएगा आपका D answer, none of these. हम हमें पता है कि पी एम एम सी सिर्फ डीसी के ऊपर काम करेगा और एनर्जी इंडक्शन जो प्रिंसिपल है, इंडक्शन वाला जो इफेक्ट है वो सिर्फ एसी के ऊपर काम करेगा, मीन्स आपका एनर्जी मीटर हो गया जिसकी एग्जांपल। उसके अलावा जितने भी हों सब एसी डीसी दोनों के ऊपर काम करते हैं। अगर 148 की बात बताएं, the resistance of the earthing electrode should be, अब देखो इसमें आंसर होता है इसका बी। देखो अगर इसका रेजिस्टेंस कम होगा तभी तो आपका जो करंट है वो उस मतलब कि वो वाला पाथ को फॉलो करेगा, क्योंकि जो करंट है वो हमेशा एक मिनिमम रेजिस्टेंस पाथ को ही फॉलो करता है। अगर इसका रेजिस्टेंस हाई रख देंगे तो जो आपका एक तरीके से जो लीकेज करंट है या शॉर्ट सर्किट करंट है वो कभी भी अर्थिंग नहीं होगा। अगर हम 149 की बात करें, the most suitable material for the piezo electric transducer is. अब देखो ट्रांसड्यूसर का मैंने बताया था कि एक फॉर्म ऑफ एनर्जी से दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करना, उसको बोलते हैं ट्रांसड्यूसर। और पीजो इलेक्ट्रिक में हम जो है इसकी जो एग्जाम्पल है वो क्विजार्ड का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम इसमें 150 की बात करें तो capacitive microphone convert sound into, अब देखो क्या है, माइक्रोफोन है और बस इसमें कैपेसिटिव से कोई मतलब नहीं, माइक्रोफोन क्या करेगा, किस कौन सी उसमें कन्वर्ट करेगा, इसमें ElectriCal आउटपुट में जो है कन्वर्ट करेगा। तो सिंपल मतलब लॉजिक था इसमें लगा 150 में। तो ये जो है हमारा आज जो है ये कौन सा क्वेश्चन पेपर है, HP JE 530, ये हमारा ख़त्म हो जाता है। तो इसका अगला जो है एक और नया जो हम जेई का जो है क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे शायद से, वो है 579। तो आप जो है इस वीडियो को like and share and subscribe to my channel electrical engineer X Y Z. धन्यवाद।